हेलो दोस्तों, Laptop Master में आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त निशांत आज फिर आपके सामने एक नई वीडियो और एक नए लैपटॉप के साथ। जी हाँ, आज हम लेके आए हैं HP 15 FD one zero double nine T U ultra five में है, सोलह जीबी रैम, पांच सौ बारह जीबी SSD के साथ, 15.6 इंचेस में। इससे पहले हमने एक वीडियो अपलोड करी थी HP की वन जीरो एट टी यू, वो भी अल्ट्रा फाइव थी, वो लाइट वेट के साथ था, pavilion प्लस। ये आपका फिफ्टीन एस है। जी हाँ, अल्ट्रा फाइव के साथ। प्रोसेसर दोनों का सेम है, लेकिन दोनों में काफी सारे डिफरेंस है। चलिए आज हम वो देखेंगे क्या क्या दोनों में डिफरेंस है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये लैपटॉप हमें मिला है दिल्ली के अंदर करोल बाग में, HP omen प्लेग्राउंड है, HP वर्ल्ड जिसे हम कह सकते हैं, दिल्ली और दिल्ली एनसीआर का इकलौता हाईब्रिड स्टोर है, जहां पे आपको मोस्टली HP के सारे लैपटॉप मिल जाएंगे काफी अट्रैक्टिव प्राइस पे और काफी अच्छी ऑफर्स पे। अगर आप लेने की सोच रहे हो तो एक बार इस स्टोर पे विजिट जरूर करिएगा। और हमने काफी स्टोर्स के रेट नीचे फोन नंबर भी दे रखे हैं, आप किसी भी स्टोर पे कॉल करके ले सकते हैं। हमने एक शॉर्टलिस्ट करके आपको आपकी कन्वीनियंस के लिए हमने कुछ एक्सक्लूसिव स्टोर्स के नंबर दे रखे हैं। और दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको कह दूं, अगर आपने हमारा Laptop Master चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आगे आने वाली लैपटॉप्स की वीडियोस आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, करते हैं लैपटॉप को अनबॉक्स। तो दोस्तों लैपटॉप हमने अनबॉक्स कर लिया है। जैसे कि हर लैपटॉप पे हमें देखने को मिलता है मैनुअल, जिसे कोई नहीं पढ़ता, पावर कोड, प्रीमियम क्वालिटी की पावर कोड होती है। लेकिन हमने इसमें एक चीज बहुत अच्छी देखी, बहुत ही इज्जत दी है HP ने इस बार अपने एडेप्टर को भी। देखिए 65 वाट का पावर एडेप्टर है, उसको भी एक अलग तरीके से रैप करके HP ने दिया है। पिन राउंड ही है, टाइप सी नहीं है, लेकिन एडेप्टर को पूरी हमारी इज्जत मिली है। ये है हमारा लैपटॉप। जी हाँ, सिल्वर कलर में लैपटॉप है। देखिए फिफ्टीन एस के अंदर है, लेकिन मैं आपको बता दूं ये बिल्ड क्वालिटी मेटल से है। नॉर्मली हम देखते हैं जो फिफ्टीन एस लैपटॉप जो HP के आते हैं वो फाइबर में होते हैं, लेकिन एल्युमिनियम बॉडी में HP ने इस लैपटॉप को लॉन्च किया है। फिफ्टीन एस के अंदर भी एक काफी प्रीमियम लुक और क्वालिटी HP ने दी है। अगर मैं इस बात करूं तो 15.6 का लैपटॉप है, 15.6 इंचेस का। वेट की बात करें तो अप्रोक्सीमेटली 1.65 केजी का इसका वेट है। ये एग्जॉस्ट इसके वही वेंटिलेशन, नॉर्मली बैक साइड तो आपको फाइबर की ही मिलेगी, और जो आप पहले भी जितने भी हम लैपटॉप लॉन्च वीडियो बनाते रहे हैं सब में आप देखेंगे सबका बैक पैनल आपको सेम ही देखने को मिलेगा। स्लीक भी ऑलमोस्ट वैसा ही है, फिफ्टीन एस है, बहुत ज्यादा आप स्लीक की उम्मीद नहीं करें, लेकिन काफी पहले के फिफ्टीन एस से काफी ज्यादा स्लीक HP ने अपने लैपटॉप्स को कर दिया है। अगर मैं करूं, मैं बात करूं इसके एक हाथ से ओपन हो सकता है या नहीं, तो एक हाथ से ये ओपन नहीं होगा, हमें इसका दोनों हाथ यूज करने ही पड़ेंगे। तो लैपटॉप को बूटअप करते हैं, इतने आप इसके पोर्ट्स देखिए, उसके बाद फिर हम इसकी कॉन्फ़िगरेशन दिखाएंगे। दोस्तों लैपटॉप के राइट साइड में आप सबसे पहले देखते हैं जो आपको पोर्ट दिखता है वो है आपका USB type A 5 Gbps signalling rate के साथ। दूसरा आपको दिखाई देता है HDMI 1.4 आपके प्रोजेक्टर और एलईडी टीवी कनेक्ट करने के लिए। फिर आपको मिलेगा USB type C 10 Gbps signalling rate के साथ और एक पोर्ट आपको मिलता है 3.5 mm का ऑडियो जैक आपका हेडफोन माइक कनेक्ट करने के लिए। लैपटॉप के लेफ्ट साइड में आप देखते हैं तो आपको दो पोर्ट दिखते हैं, एक है आपका चार्जिंग के लिए आपका पावर का, से आप लैपटॉप चार्ज कर सकते हैं। दूसरा आपको मिलता है USB type A 5 Gbps signalling rate के साथ। दोस्तों कॉन्फ़िगरेशन देखते हैं, सबसे पहले बात करेंगे प्रोसेसर की, तो Intel Core Ultra 5 125H इसमें आपको प्रोसेसर मिलता है। देखिए एच प्रोसेसर में डबल फैन होते हैं, हमने पहले भी वीडियो अपलोड की थी, तो इसमें भी बैक पैनल ओपन करके देखते हैं डबल फैन दे रखा है या नहीं। बेस स्पीड 3.6 गीगाहर्ट्ज की है, मैक्सिमम टर्बो बूस्ट फ्रीक्वेंसी वो है 4.5 गीगाहर्ट्ज, कोर है 14, जिसको अगर हम बाइफर्केट करेंगे तो नॉर्मली हम दो में करते थे, परफॉर्मेंस कोर, एफिशिएंट कोर, लेकिन अल्ट्रा प्रोसेसर में हम तीन में करते हैं, performance core, efficient core and low power efficient core. अगर हम परफॉर्मेंस कोर की बात करेंगे तो वो इसमें आपको 4 मिलेंगे, आप एफिशिएंट कोर की बात करेंगे तो वो 8 कोर है और लो पावर एफिशिएंट कोर है 2। परफॉर्मेंस कोर की मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी है 4.5 गीगाहर्ट्ज, एफिशिएंट कोर की 3.6 गीगाहर्ट्ज और लो पावर एफिशिएंट कोर की है 2.5 गीगाहर्ट्ज। यानी हमारे जो 4.5 गीगाहर्ट्ज तक सिर्फ 4 कोर ही जाएंगे, इसलिए कभी भी आप कंफ्यूज मत होइएगा intel के प्रोसेसर में और amd के प्रोसेसर में। अगर amd में आपको 6 ग्राफ कोर मिल रहे हैं तो वो आपके 4 कोर से ज्यादा होते हैं, वो क्योंकि वो सारे के सारे परफॉर्मेंस कोर देते हैं। लॉजिकल प्रोसेसर 18 है, एल थ्री कैशे आपकी 18 एमबी की है। मेमोरी 16 जीबी की इसमें आपको मिलेगी। इसमें DDR5 आपको मिलती है, 5600 मेगाहर्ट्ज इसकी स्पीड है। अब वो स्लॉट में है या सोल्डर्ड है, वो लैपटॉप का बैक पैनल ओपन करेंगे तब आपको दिखाएंगे, और जिनको पता चल गया है वो चुप रहे, सबको ना बताएं। डिस्क की बात करेंगे, 512 GB SSD आपको इसमें मिलती है, जिसकी कैपेसिटी 477 जीबी है। जेन 4 की ssd इसमें लगी हुई है। काफी लोगों को कंफ्यूजन रहती है, इसलिए मैं आपको क्लियर कर दूं, ssd इसमें आपको जेन 4 की मिलती है। graphics, Intel आर्क graphics आपको इसमें मिलते हैं। शेयर्ड जीपीयू है 7.7 जीबी की। देखिए मार्केट में जब भी आप लैपटॉप लेने जाएंगे तो ध्यान रखिएगा, काफी सेल्स पर्सन आपको यहाँ पे थोड़ा सा गुमराह कर सकते हैं कि जी Intel आर्क graphics है 8 जीबी का। अगर आपका बहुत हैवी gaming करनी है, आपने हैवी डिजाइनिंग 3dmax वगैरह में आपने वर्किंग करनी है और आपको ये कहा है आपके टीचर ने या किसी भी आपके ट्यूटर ने कि आप इसमें डेडिकेटेड graphics वाला लीजिए 4 जीबी, तो आप इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। काफी मार्केट में मैंने ये नोट किया है, काफी लोग इसको आपको गुमराह कर देते हैं। तो ये डेडिकेटेड graphics नहीं है, रैम शेयर करता है।
हाँ, इसको आप चार जीबी के कंपेयर कर सकते हैं 1650 एनवीडिया के, लेकिन डेडिकेटेड नहीं है, वो परफॉर्मेंस आपको नहीं मिलेगी। ये सिर्फ अपग्रेड है intel यूएचडी का आयरिस, आयरिस का intel आर्क graphics. एनपीयू जिसमें भी आप अल्ट्रा प्रोसेसर देखेंगे आपको उसमें एनपीयू दिखाई देगा, न्यूरल प्रोसेसिंग यूनिट। ये आपके एआई बूस्टअप के लिए है। एआई वर्क जितने भी हैं, चैट जीपीटी हो गया, आप जितने भी एआई आपके, आप जितने भी आपके टूल्स आएंगे उन सब की परफॉर्मेंस को एनहेंस करने के लिए आपके लिए एनपीयू आपको मिलता है। और जो कॉन्फ़िगरेशन पढ़ते समय आप अभी तक हमारी वॉइस सुन रहे थे वो हमने इसी लैपटॉप के माइक से रिकॉर्ड की थी, माइक टेस्ट करने के लिए। हम इसमें बात करें स्क्रीन की तो इसमें आपको 15.6 इंचेस की फुल एचडी आईपीएस डिस्प्ले आपको मिलता है, जिसका रेजोल्यूशन 1920 बाई 1080 होता है, माइक्रो एज है, एंटी ग्लेयर है 300 निट्स के साथ। और अगर हम एसआरजीबी की बात करेंगे तो वो है 62.5%। अगर हम इसके कैमरे की बात करेंगे तो इसमें कैमरा आपको मिलता है HP true vision 1080p full HD camera with temple noise detection के साथ, और इसमें आपको मिलेगा integrated dual array digital microphone. अगर हम इसमें कीबोर्ड की बात करेंगे तो इसमें आपको फुल साइज Backlit Keyboard मिलता है सॉफ्ट ग्रे कलर में, और इसमें आपको न्यूमेरिक कीपैड भी मिलेगा। साथ में आपको इसमें फिंगरप्रिंट रीडर भी मिलता है और आपका HP इमेज पैड। तो चलिए दोस्तों करते हैं लैपटॉप का बैक पैनल ओपन और देखते हैं लैपटॉप में हमारे क्या-क्या है। तो दोस्तों लैपटॉप हमने ओपन कर लिया है। देखिए हमने एच प्रोसेसर देखा था लास्ट, हमने एक वीडियो अपलोड की थी E W one zero eight two H P pavilion plus की, उसमें एच प्रोसेसर था, उसमें डुअल फैन हमने देखा था। इसमें भी एच प्रोसेसर है वन ट्वेंटी फाइव एच, लेकिन इसमें हमें सिंगल फैन देखने को मिलता है। उसमें थोड़े से अगर हम देखेंगे उन दोनों फैन से ये फैन थोड़ा सा बड़ा है। यहाँ प्रोसेसर लगा हुआ है, प्रोसेसर हीट सिंक के थ्रू कनेक्टेड है फैन के साथ। यहाँ पे दो रैम इसमें लगी हुई है आठ आठ जीबी की, यानी कि आप रैम को इजीली अपग्रेड कर सकते हैं। अगर आप अपग्रेड करना चाहें तो सोलह सोलह जीबी की दो लगा सकते हैं, इससे ज्यादा ये अपग्रेड होगा भी नहीं। यहाँ ssd देखिए पाँच सौ बारह जीबी की ssd लगी हुई है, वन टीबी आप अपग्रेड कर सकते हैं, लेकिन इसको रिमूव करके ही आपको करना पड़ेगा। यहाँ आपका लगा हुआ है वाईफाई सिक्स, ब्लूटूथ 5.3, बैटरी थ्री सेल की बैटरी है 41 वर्क आवर्स के साथ। साथ में दो आपको स्पीकर दिखाई दे रहे हैं, दो स्पीकर आपको इसमें मिल जाते हैं। तो दोस्तों अगर ओवरऑल की बात करें तो इसमें आप रैम अपग्रेड कर सकते हैं, लेकिन एग्जिस्टिंग निकाल के। ऐसे ही आप ssd भी अपग्रेड कर सकते हैं, लेकिन कोई एक्स्ट्रा स्लॉट नहीं है, आपको एग्जिस्टिंग ssd निकाल के ही अपग्रेड करनी पड़ेगी। तो दोस्तों आज हमने अनबॉक्स किया HP FD one zero double nine T U fifteen S series के अंदर जो HP ने लॉन्च किया है। देखिए अगर आप लैपटॉप लेना चाह रहे हैं साठ से सत्तर हजार की रेंज में तो ये ऑलमोस्ट परफेक्ट लैपटॉप है। अगर हम इसे देखेंगे प्रोसेसर भी आपको एच मिल गया, रैम भी आपको DDR5 मिल गई, अपग्रेडेबल मिल गई, पाँच सौ बारह जीबी SSD भी है, graphics भी आपको intel आर्क दे दिया, डेडिकेटेड नहीं है, और फिंगरप्रिंट रीडर दे दिया आपको। अब बात आती है आपकी सारी की सारी इसकी लैपटॉप की प्राइस की। देखिए प्राइस इसका जो कंपनी ने लॉन्च किया है वो सेवेंटी टू थाउज़ेंड रुपीज है। मार्केट में आपको सिक्सटी एट, सिक्सटी नाइन के अप्रॉक्स में मिल जाएगा। सेवेंटी थाउज़ेंड तक के आपके अप्रॉक्स में इसका प्राइस आपको मार्केट में मिल जाएगा। अब कंपनी ने इसमें मेटल बॉडी भी दे दिया, फिंगरप्रिंट भी दे दिया। देखिए आपको पैकेज तो पूरा दे दिया, सिर्फ एक S R G B sixty two point five जो दिया था वो भी हंड्रेड परसेंट ही कर देते तो सारी कमी दूर हो जाती। आपको जो वेबकैम दिया उस पर भी आपको प्राइवेसी शटर भी दे दिया। सिर्फ और सिर्फ इसमें जो एक कमी रह गई वो थोड़ी सी प्राइस की रह गई, पांच से छह हजार रुपए इसका प्राइस थोड़ा सा और कम होना चाहिए था। मार्केट के अंदर आप ये देखते कि ये लैपटॉप की सेल सबसे ज्यादा होती। अभी भी जो मैंने देखा है मार्केट में काफी डिमांड है अल्ट्रा फाइव प्रोसेसर के इस लैपटॉप के साथ। अगर हम इसकी वारंटी की बात करें तो कंपनी इसके साथ आपको वन ईयर की ऑन साइट वारंटी देती है। अगर आप अपग्रेड करना चाहें तो अपग्रेड कर सकते हैं। आप नॉर्मल वारंटी भी वन ईयर से थ्री ईयर कर सकते हैं या आप एक्सीडेंटल डैमेज प्रोटेक्शन भी ले सकते हैं। लेकिन आप जब भी वारंटी लें हमेशा उसी ब्रांड की लें जिस ब्रांड का आप लैपटॉप ले रहे हैं। अगर आप HP का ले रहे हैं तो HP की ही आप वारंटी एक्सटेंड कराइए, कभी भी थर्ड पार्टी मत कराइएगा। थर्ड पार्टी आपको वारंटी नहीं मिलेगी। ये बात मैं हर वीडियो में बोलता हूँ, लेकिन फिर भी लोग थर्ड पार्टी बारह तेरह हजार रुपए की किसी से भी वारंटी ले लेते हैं, फिर मार्केट में घूमते हैं कि हमें वारंटी नहीं मिल रही, हमें वारंटी नहीं मिल रही। इसीलिए जब भी आप वारंटी एक्सटेंड कराएं हमेशा उसी ब्रांड की ही कराइएगा। अगर आपने ये लैपटॉप लेना है तो कुछ एक्सक्लूसिव स्टोर दिल्ली के अंदर जिनके नंबर्स हमने नीचे मेंशन कर रखे हैं, आपने देखा होगा पूरी वीडियो में वो नंबर्स चलते रहे हैं। हमें ये लैपटॉप मिला है दिल्ली के अंदर करोल बाग हाईब्रिड स्टोर है, HP world omen playground. आप यहाँ से भी एक बार चेक कर सकते हैं। प्राइसेस काफी अच्छे प्राइसेस आपको यहाँ पे मिल जाएंगे और काफी अच्छी ऑफर्स भी यहाँ पे मिल जाती है। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर बताइएगा। अगर पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना ना भूले। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आगे आने वाली नई नई लैपटॉप की नई नई वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। हम कोशिश करते रहेंगे जितने भी मार्केट में लैपटॉप आएंगे उनकी वीडियो आपके पास तक हम पहुंचाते रहें। तो दोस्तों वीडियो के अंत तक बने रहने का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे अगली वीडियो में नए लैपटॉप के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।